हाई गाइस तो आज हुगे हार एक और पब जी मोबाइल की वीडियो के साथ और आज की वली वीडियो मेर आपको बताने वाला हूँ के आप अपना एम जोए गाइस कैसे उसको बेटर कर सकते हो और यहाँ पे कुछ बताने वाला आपको कुछ न्यू कंट्रोल जिससे आर गेम जोए बहुत परफेक्ट हो जाएगा तो जो भी नया चैनल पर सबसे पहले सबस्क्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल आन कर देना मैं ऐसी एमेजिंग वीडियो लाता रहता हूं तो चलो आर आज की वारी वीडियो शुरू करते हैं गाइस तो गाइस आर आप बटन होता है उसको हम थोड़ा बड़ा करेंगे ठीक है ये वाला लेफ्ट साइड वाला भी एंड राइट साइड वाला भी और आप अपनी हिजाब से जो इसको लगा सकते हो खहीं पे भी आपका जहां पे भी कंट्रोल हो ओके तो ये ते यार हमारे डिफॉल्ट कंट्रो की जगे पे गाइस ओके इसका मैं तुमको बाद में फायदा ही बताऊँगा होगा कैसे और ये जो नेम वाला होता है हमारा जहां पे सारे हमारे जितने भी स्कौर्ड के बिलेड़ सोते हों सभी खेलता ती है उसको लगाएंगे हम गाइस मैप के पास में ओके और यहां पे जोए गाईस ये देखी सकते हो आप हमारा जो voice controls वगरा रहते हैं इनको लगाएंगे हम थोड़ा side में अब देखना गाईस ये जो हमारे होते हैं guns वाले controls इनको हम कर देंगे उपर की side पर तो दोनों हमको जोई उपर करने हैं और उसी के साथ पिस्टल वाला वो भी यार लगाना है तो आपको यार ये बिल्कुल perfection से लगाना है गाईस और आप यार ये use कर सकते हैं यहाँ पर देखो आप देखी सकते हो ये button size transparency और ये roll ये जो option है गाईस इनसे आप बिल्कुल perfectly set कर सकते हो अपने buttons को तो चलो आर ये हमारा pistol वाला button ये भी हो गया है set और अब इसको मैं बढ़ा करूँगा थोड़ा joystick जो होता है जिससे हम आगे पीछे move करते हैं इसको हम करने वाले थोड़ा बढ़ा गाईस और main जो चीज है वो होई lean वाला option तो गाईस ये देखो यार मैंने जो एक को बढ़ा कर दिया और एक को छोटा रख दिया ओके तो main चीज है हमारे जो काम आने वाली aim में वो यही काम आने वाली lean वानी ठीक है तो इसको यार मैं थोड़ा सा और बढ़ा कर देता हमारा fire button जो है ये होगा कि हमको बिल्कुल clear दिखेगा नीचे तक अब देखो यार आप देख सकते हो यहां पर हमारी health care यहां तक तो बिल्कुल पूरा clear देख सकते हो नीचे तक और आपको बता दू यार ये जो देख सकते हो आप option हमने जो बड़े करेते इनसे फायदा ये होगा कि आपका कभी जो मिस नहीं हो पाएगा जैसे कि यार हम fire button पर दबाते हैं तो कभी कभार click नहीं होता guys तो इससे फायदा ये होगा guys अब यार जो main चीज़ आती है हमारी वो आती है guys हमारे aim को लेकर के ठीक है तो हमारा जो aim करने में जो फायदे मंद रहेगा सबसे बड़ी या जो रहेगा हमारा वो होगा guys lean वाला option जो की दो button जो देख सकते हो आप यार यहाँ पे fire button के ऊपर जो दो button है वो होते है guys lean के option और वो जो है आपको on करने पड़ेंगा आपकी settings में जा करके तो अगर आपने भी तक on नहीं करें तो कर लेना मैं आपको बता देता हूँ कहां से करने on so guys यार हम आ चुके अभी हमारी settings में और आपको यह वाला जो option मिलेगा peak and fire का वो आपको मिलेगा basic settings में तो सबसे पहले आपको देखो gyroscope जो हमारा उसको यार scope on पे करना है guys और यह देखो यह वाला option जो हमारा peak and fire वाला इसको enable कर देना है और यह जो second वाला option है peak and open scope इसको भी आपको on कर देना है तो यही था हमारा option यहाँ से आपको मिल जाएगा और आपका option own हो जाएगा so guys यार अब आपको मैं दिखा देता हूँ हमारा difference जो है recoil का तो आप देख सकते हो यार हमने normal ADS on करके जो है मारा एक gun को और आप इसका recoil दे की सकते हो कितना जादा है अब आपको मैं यही चीज़ करके दिखाऊंगा हमारे peak and fire यार वाले option से और उसमें देखना कितना recoil जो है आपको देखता है तो अब हम ट्राय करते हैं का इस पीक वाला option और देखना आप रीकॉइल डंक से देखना और आप खुद ही देखना एक बार कि कितना recoil control हो रहा है तो देखी सकते हो गाईस यार बिल्कुल स्प्रे हो रहा है आप देख सकते हो यहाँ पे बिल्कुल जो है स्प्रे हो रहा है और जबी भी आप यार देखो यार यह देखो मैं बंदे को मार रहा हूं तो देखो यार मतलब हिली राया यार थोड़ा थोड़ा ओके बढ़ आप यही चीज यार देखो पीक करके मारोगे तो बिलकुल यार मतलब इस्प्रे डाइब होगा पूरा इस्प्रे डाइब होके तो गाईस यार हमारे जितने भी PUBG वाइल के प्रो प्लेयर से यही यूस करते हैं गाईस पीक एंड फायर वाला आप्शन तो गाईस इससे आपका एम जो बिलकुल गौड लाइक एम हो जाता है मतलब पूरा इस्प्रे डाइब होता है गाईस और आपका एम जो हिलता नहीं है अब आपको बता दूँ को गाईस मितलब होता क्या है हम sımcle ADS on करके मारते हैं और पीक करके मारते हैं तो दोनों में difference कया होता है अगर गाईस हम we have simple ADS से मारते है तो हमारी गण होती है वो या तो उपर की तरफ move करती या फिर नीचे की तरफ move करती है ठीक है अब हम बात करते हैं पीक करके तो हम यार जब भी भी पीक करके मारते हैं गाइस तो हमारी गन जो है देखो यार टेडी हो जाती है ठीक है टेडी हो गई गन हमारी तो देखो यार हमारा जब हम नॉर्मन एडियस मारते हैं तो या तो गन नीचे जाती है या ऊपर जात स्ट्रेट जाएगी बिल्कुल तो इससे होगा ऐसा गाइस कि आपका जो डैमेज है डैमेज परसंटेज वो बहुत ही ज्यादा बढ़ जायागा और आप अराम से जो इस सामने आले बंदे को मार सकते हो और आपको जहां पर भी एम लेना या तो हैड शॉट मार सकते हो उसको लेट्स गो तो यार देख सकते हो आप यार यह जो हमने नॉर्मल शॉट मारा गाई और अगर यार हम क्रॉस एर मारते हैं तो आप देखी सकते हो कितना बढ़ी है जो हमारा एम हो रहा है हमारी सनाइपर राइफल्स में भी अब देखो यार बहुत सारे राइफलस में थोड़ा सा मूफ करेंगे फिर जाके मारेंगे तो यार इसमें जो बहुत ही जाला टाइम खराब हो जाता है तुमारा तो तुमको सबसे बड़ी चीज में बताता हूँ गाईस गाईस का डारेक्ट जो तुम जाओ यार पेड़ से बाहर निकलो ADS मतला यार यह जो लीन वाला उप्शन जो मैं आपको बताया गाईस इसको दवाओ डारेक्ट और मार दो बंदे को तो गाईस यार अब हम बात करने वाले लास्ट चीज के बारे में तो आप यार बहुत सारे सोचते होंगे यार बंदे और बंदे इससे कर लिए हैं 4Xヤ ठीक है तो देख सकते हो आप यह जो यह सप्रे जो कर रहा हूंग 4X है यार बिलकुल ऐसा काई सप्रे कर सकते हो बस आपको यह सैटिंग्स जो ए छेंज करनी है तो सबसे पहला है हमाजाते है हमारी sensitivity में तो यार sensitivity जो है आप यार यार तो high रखना या फिर अपनी customize कर सकते हो तो customize कर लेना गाईस मैं बता देता हूँ आपको तो आपको बस यार 4X की customize करनी है तो 4X की आप देख सकते हो यार यहां पर मैंने कर रहा है यह 17% ओके 17% का इस आपको रखनी है और आप जो है आर जब भी मारोगे तो आपका जो यह मतलब scope जो रहता वो ऊपर की side पे जाता है ठीक है तो आपको नीचे की side पे swipe करना है और आपका spray जो है पूरा control हो जाएगा और यार आगार आपको lean करके मारना है तो lean करने में भी यार बहुत बड़ी spray होगा और better than मतलब यार हम अगर normal मारते हैं ऐसे तो उसके मुकताबिक यार जब हम lean करके मारेंगे तो उसमें ज़्यादा जो हमारा recoil control होगा तो कि मैंने आपको बताई था तो कि उपर नीचे नहीं हिलेगा हमारा lean में टेड़ा होता है वो हमारा scope जो है तो उससे फायदा यही होता है कि आपका spray जो हो जाता है तो आज की वीडियो में है इतना ही था होफ़ली आप सभी को अच्छे लगी हो मैं मिलता हूँ आप से नेक्स वीडियो में तो यांचा लाजों पसक्षाइएब